कि इसमें जितने भी फ़ोटो फ्रेम में लोग दिख रहे हैं, ये सारे के सारे प्रधानमंत्री हैं, पहली बात मैंने कही थी। दूसरी चीज़, मैंने ये कहा था कि जो पांच विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं, ये गठबंधन यहीं ख़त्म हो जाएगा। ये भी बात मैंने पहले ही कह दी थी। तो उनका मेन जो फेस है वो तो मोदी है, ठीक है। तो मोदी के नाम पे ही वो इलेक्शन लड़ते हैं, बाद में डिसाइड करते हैं या पार्टी डिसाइड करती है या कितने विधायक किसके पक्ष में ये लोग डिसाइड करते हैं। हालांकि ऐसा होना चाहिए, मुख्यमंत्री का चेहरा क्लियर होना चाहिए, पर आ, मैं देखूंगा शिवराज सिंह चौहान पे विश्वास नहीं जता रहे हैं, ये पक्का है।
News World India देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण
और मैं हूं हरीश असवाल।
आज हम बात करेंगे इंडिया गठबंधन को लेकर। इससे पहले भी कई वीडियोस में हमने इंडिया गठबंधन को लेकर बातचीत की है और इसके क्या नतीजे हो सकते हैं, इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है, इन तमाम मुद्दों पर हमने डिस्कशन किया। लेकिन जिसका जिक्र हर वीडियो में करते आए हैं हम, आज कुछ ऐसी ही तस्वीरें नजर आ रही हैं मध्य प्रदेश में, क्योंकि मध्य प्रदेश में कहा जा रहा है कि एमपी की जो जनता है वो हाथ का पंजा जानती है, साइकिल की रफ्तार नहीं जानती। तो इससे क्या ये समझा जाए कि गठबंधन में दरार आ गई है, टूटने की कगार पर आ गया है, या अभी कुछ और होना बाकी है? हरीश जी, गठबंधन का जिक्र आप बहुत पहले से करते आए हैं कि गठबंधन ज्यादा दिन चलने वाला नहीं है। अखिलेश यादव ने जो तल्ख टिप्पणी की है मध्य प्रदेश में सीट शेयरिंग को लेकर, बहुत कुछ बता रही है, बहुत कुछ दिखा रही है, क्योंकि रात के एक एक दो दो बजे मीटिंग हो रही है, उसके बाद भी सीट शेयरिंग पर फॉर्मूला तय नहीं हो पा रहा है।
देखिए काजोल, मैंने ये बात जब गठबंधन हुआ था और मैंने ये बात बड़े ज़ोर शोर से कही थी कि इसमें जितने भी फ़ोटो फ्रेम में लोग दिख रहे हैं, ये सारे के सारे प्रधानमंत्री हैं, पहली बात मैंने कही थी। दूसरी चीज़, मैंने ये कहा था कि जो पांच विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं, ये गठबंधन यहीं ख़त्म हो जाएगा। ये भी बात मैंने पहले ही कह दी थी। और गठबंधन ख़त्म होने का पहला जो मध्य प्रदेश से निकल के आया है वो निकल के आपके सामने आ गया है। एक दूसरे के प्रति कटाक्ष करना।
हम्म।
आज भी आप देखोगे तो कमलनाथ कह रहे हैं छोड़ो अखिलेश वखिलेश कौन है, ठीक।
हम्म।
इसी प्रकार से अखिलेश ने कहा चिरकुट नेता, ठीक। अब आप मैं ये बोलता हूँ ये गठबंधन तो पहले ही नहीं चलने वाला था, ये क्लियर था कि गठबंधन नहीं चलेगा। और गठबंधन के पीछे का जो मंशा थी वो मंशा सिर्फ गद्दी तक की थी। ये बात मैं एक नहीं हर प्रोग्राम में बोल चुका हूँ। गठबंधन को मजबूत बनाने वाले, गठबंधन को दिखाने वाले कि गठबंधन से कुछ होने वाला, एक भी दिन इन्होंने अगर देश की बात कहीं कही हो, इन्होंने सिर्फ सीटों को लेके बात की और अपने अपने फ़ायदे को लेके बात की। आज अखिलेश ने साफ-साफ शब्दों में कह दिया कि मध्य प्रदेश में अगर तुम हमारे साथ सीट शेयरिंग नहीं करोगे, उत्तर प्रदेश में हम तुम्हें देख लेंगे।
लेकिन ये बातें निकलकर कहाँ से सामने आ रही है? जब इंडिया अलायंस का मीटिंग हुई थी, तीन मीटिंग हुई है, तीनों मीटिंग में बार बार हम देख रहे हैं डिबेट्स में भी जो प्रवक्ता हमारे साथ बैठते हैं वो कहते हैं कि जो गठबंधन है वो लोकसभा चुनाव के लिए तय हुआ है, विधानसभा चुनाव के लिए नहीं।
तो ये ज, ठीक है, वो एक डिबेट एक डिबेट में मैंने भी किया था, एक डिबेट में मैंने भी पूछा था, जब आपका आज आपकी नहीं बन रही है विधानसभा और आपकी लोकसभा के बीच में कोई कोई सालों का फ़र्क नहीं है, चंद महीनों का फ़र्क है, वो भी एक या दो महीने का फ़र्क है।
तो लड़ाई किस बात की?
ज़्यादा से ज़्यादा के दिसंबर में यहाँ पर, दिसंबर की डेट आई है, दिसंबर में यहाँ पर आपके इलेक्शन हो जाएंगे, वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा मार्च तक, दो से तीन महीने के अंदर अंदर। तीन महीने में क्या याददाश्त इतनी कमज़ोर हो जाएगी जनता की? नहीं। दूसरी चीज़, आपकी कस्में वादे कुछ तो आप पब्लिक के सामने जाओगे, जब आपके पास कुछ है ही नहीं एजेंडा कि किस मुद्दे पे आपने I N D I बनाया है, क्या आप पब्लिक का फ़ायदा करने वाले हो या देश के लिए कौन सी नई नीतियाँ लाने वाले हो, तो गठबंधन तो वहीं ख़त्म हो गया था।
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि जैसा कांग्रेस मध्य प्रदेश में कर रही है, अखिलेश का कहना है कि हम समझ नहीं पाए, कंफ्यूजन की स्थिति कांग्रेस ने पैदा कर दी। हमें लग रहा था कि ये जो गठबंधन है वो बीजेपी को हराने के लिए बना है, लेकिन कांग्रेस ने कभी ये साफ नहीं किया ये गठबंधन जो है प्रदेश स्तर पर नहीं बन रहा है, सिर्फ देश स्तर पर बन रहा है। तो आज अखिलेश यादव अचानक से जागे हैं और उसके बाद कह रहे हैं कि अगर ये मध्य प्रदेश में हमारे साथ ऐसा करेंगे तो उत्तर प्रदेश में हम इन्हें वैसा ही नतीजा दिखाएंगे जैसा ये कर रहे हैं।
तो आप, आप ये बताइए, ये बात हमने कही थी जब कि जब आपकी विधानसभा स्तर पर नहीं बन रही, आपकी लोकसभा स्तर पर कैसे बन सकती है? कैसे आपके मतलब आप घर के अंदर लड़ोगे और घर के बाहर आप बोलोगे हम एक हैं, तो ये बात तो कहीं चल नहीं पाएगी। आप कुल मिला के आप नेता हो, आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि आप अपने लड़ाई, अपने फ़ायदे को देख के आज की जनता को बेवकूफ़ नहीं बना सकते, चाहे वो अखिलेश यादव हों, कमलनाथ हों, या वो आप राजस्थान में चले जाओ, वहाँ हो, कहीं पे भी ये इस तरह से बेवकूफ़ नहीं बना सकते।
तो यहाँ सबसे ज़्यादा जो फजीहत हो रही है वो कांग्रेस की हो रही है, क्योंकि हर कोई इनसे सवाल कर रहा है, इनकी आपस में भी नहीं बन रही है। इससे पहले हमने कमलनाथ दिग्विजय को लेकर प्रोग्राम किया, उसके बाद फिर
अभी तो शुरुआत है काजोल, अभी शुरुआत है, अभी तो एक पार्टी आई है, अभी तो ममता आने बाकी है, ममता के पास भी अभी होना बाकी है। अभी राजस्थान से बातें निकल, दो जगह राजस्थान और मध्य प्रदेश पूरे इस टाइम चरम पे हैं हर तरह से, अभी तो बहुत कुछ होना बाकी है।
हम्म।
गठबंधन आप दिसंबर तक चल जाए तो बहुत बड़ी बात है। मैं बोल रहा हूँ किसी तरह से खींचतान के ले भी गए तो जन ये लोकसभा तक नहीं चलेगा, ये सब अलग-अलग ही लड़ने वाले हैं और लड़के अपना नुकसान भी करने वाले हैं। और यही बीजेपी चाहती भी थी।
तो वैसा ही कुछ अब नजर आ रहा है।
बीज-, हाँ, बीजेपी, बीजेपी की, बीजेपी साइलेंटली अगर साइड से देख रही है तो उनको मज़ा आ रहा है, उनको दिख रहा है कि भैया ये तो जितनी बड़ी-बड़ी इन्होंने बातें करी और उनके बाद चुनाव में ये बड़ा मुद्दा भी बन जाएगा।
अच्छा, अगर इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करें कि मध्य प्रदेश में कैसे समाजवादी पार्टी जो है कांग्रेस का पूरा गुणा गणित बिगाड़ सकती है। कांटे की टक्कर है बीजेपी और कांग्रेस के बीच, ये तो किसी से छिपा नहीं है मध्य प्रदेश में। समाजवादी पार्टी अपने उनतीस सीटों पर प्रत्याशी उतार दिया। उनतीस सीटें ऐसी हैं जो कांग्रेस की कहीं ना कहीं एक पकड़ रही है वहाँ पर सबसे ज़्यादा। अगर वहाँ पर प्रत्याशी उतार दिए, देखिए यहाँ पर यादव काफ़ी संख्या में है और जो आ, मतलब ओबीसी जो जातियां हैं वो बहुत ज़्यादा संख्या में है। अगर यहाँ से समाजवादी पार्टी अपने प्रत्याशी उतार दी है तो कांग्रेस को कहीं ना कहीं दस परसेंट नुकसान हो सकता है दस सीटों का।
अगर 10 सीटों का नुकसान हुआ तो बीजेपी की 104 के आसपास वहाँ दिखाई दे रही है। तो अगर सर, सरकार बनती हुई फिर बीजेपी की नज़र आएगी।
देखिए ना आ, हाँ बिल्कुल, और ये पूरा कुछ सर्वे था और कुछ रिपोर्ट्स थी, उसके आधार पर सपा की जो रणनीति है वो पूरी तरह से तय है और कांग्रेस की टेंशन जो बढ़ गई है उसकी वजह सबसे ज़्यादा ये है कि मुकाबला बहुत करीब है। जैसा कि अभी जिक्र किया मैंने, कांग्रेस को 113 125 की उम्मीदें हैं, बीजेपी को 104 से 116। अगर 10 सीटों का हेर फेर पूरा बदल जाता है तो यहाँ पर बीजेपी कैसे भी करके अपनी सरकार रिपीट कर सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल, बीजेपी सरकार इसमें रिपीट कर सकती है और बीजेपी इस चीज़ में माहिर भी है, सरकार बनाने में माहिर है और प्रदेशों में कई जगह उनकी सरकार है, तो उनके लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
और दूसरी चीज़ मैं बोलता हूँ कि ये कांग्रेस और बीजेपी के चक कांग्रेस और सपा के चक्कर में ये जो 10 सीटों पे, ये 10 सीटों का फ़ायदा भी कहीं ना कहीं बीजेपी को ही मिलेगा, क्योंकि इनकी लड़ाई में पब्लिक नहीं बंटने वाली।
लेकिन जिस तरह से बीजेपी के अंदर खाने बहुत सारी बातें चल रही थी, बहुत सारी चीज़ें निकल कर सामने आ रही थी, क्या उसका असर हो सकता है कि पड़े?
बिल्कुल उसका असर पड़ सकता है, पर बीजेपी मैनेजमेंट में आपको पता है कि उसका हमेशा से बेहतर रहा है और वो अपने लोगों को मनाने में भी सक्षम रहे हैं हमेशा से, तो मुझे नहीं लगता कि उनका इतना ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। हाँ, एमपी में जैसे शिवराज सिंह नाराज़ चल रहे हैं या कैसे भी, पर मेरे को नहीं लगता कि वो ज़्यादा दिन नाराज़ रहेंगे।
क्योंकि अगर हम अ, इंडिया गठबंधन की बात कर रहे हैं लोकसभा चुनाव को लेकर, जैसे आप जिक्र करते हैं कि पोस्टर में जो सारे चेहरे दिख रहे हैं वो प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं, लेकिन कौन होगा ये किसी को नहीं पता।
किसी को नहीं पता।
ऐसा ही इन पांच राज्यों में बीजेपी का कौन चेहरा होगा ये बीजेपी ने अब तक क्लियर नहीं किया है।
तो बीजेपी का ज़्यादातर स्टैंड ऐसे ही रहता है कि वो अपने मुख्यमंत्री की घोषणा नहीं, वो प्रधानमंत्री मोदी के नाम पे इलेक्शन लड़ते हैं या नड्डा जी के नाम पे इलेक्शन लड़ते हैं या अमित शाह के नाम पे इलेक्शन लड़ते हैं। तो उनका मेन जो फेस है वो तो मोदी है, ठीक है, तो मोदी के नाम पे ही वो इलेक्शन लड़ते हैं, बाद में डिसाइड करते हैं या पार्टी डिसाइड करती है या कितने विधायक किसके पक्ष में ये लोग डिसाइड करते हैं। हालांकि ऐसा होना चाहिए, मुख्यमंत्री का चेहरा क्लियर होना चाहिए, पर आ, मैं देखूंगा शिवराज सिंह चौहान पे विश्वास नहीं जता रहे हैं, ये पक्का है।
तो इससे ये कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि बीजेपी को फ़ायदा ज़रूर मिलने वाला है अगर इनके अंदर खाने ऐसे ही कलह चलती रही तो।
हाँ, बीजेपी को फ़ायदा बहुत बहुत ज़्यादा मिलेगा इससे।
हम्म।
और ये कला मैं तो समझता हूँ कि ऐसा तो नहीं कि कोई इनके बीच में ही बीजेपी का आदमी आके ये सब कला डाल रहा है, बिल्कुल पॉसिबल है।
बिल्कुल। हम्म।
और कौन किसके लिए कौन किसके लिए बैटिंग कर रहा है ये समझना भी बड़ा मुश्किल है अभी, बट बैटिंग कौन दोनों तरफ से हो सकती है, कौन किसके फेवर में करे, और ऐसा पहले भी कई बार देखा गया है।
महाराष्ट्र एग्जाम्पल है। बिल्कुल, और इसके अलावा देखिए ये जो बातें हैं ना, ये आज से नहीं, जब से ये हुआ था कि बिहार में मीटिंग हुई थी, इंडिया अलायंस की बात हो रही थी कि हम गठबंधन बनाएंगे, हम सब सभी दल बोल सब रहे थे, लेकिन चेहरे पर ना हर किसी के दिख रहा था कि यहाँ से दिल से वो नहीं चाहते।
नहीं, गठबंधन इनकी मजबूरी बन गया था। असल में इन्होंने समीकरण जो कैलकुलेशन वाइज इन्होंने जो बनाया कि बीजेपी के बाद 36% वोट गए थे और बाकी अगर बाकी दलों को देखें तो उनके पास 65% वोट थे। अगर हम सब एक हो जाते हैं तो हमारा वोट शेयर बढ़ जाएगा, ये सब हो जाएगा। पर सब एक दूसरे की तरफ देख, देख रहे थे कि प्रधानमंत्री कौन बनेगा।
वही है कि पार्टियां तो बहुत सारी हैं, छोटे-छोटे दल भी हैं, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि कांग्रेस लीड करने की कोशिश कर रही हो?
कांग्रेस लीड करने की कोशिश भी कर सकती है और कर भी रही होगी। और मैं भी बोलूँ ना, अभी ममता की तरफ से भी बहुत कुछ आना बाकी है।
आम आदमी पार्टी से तो।
नितिन और आम आदमी पार्टी तो खैर मैं नहीं बोलूँगा अभी कि आम आदमी पार्टी सबसे पहले भागेगी इस गठबंधन से। अब ये देख लीजिएगा अगले एक दो महीने में आम आदमी पार्टी ही भागती हुई नजर आएगी, samajwadiparty आपकी चलेगी। अभी ममता की तरफ से होगा, लास्ट में आप देख लेना नीतीश कुमार की तरफ से भी ये चीज़ साफ हो जाएगी।
अब इसके अंदर एक और बात हरीश जी निकल कर सामने आती है कि जो अंदर खाने बातचीत चल रही है, जो अंदरूनी मीटिंग्स चल रही है, सूत्र जो बताते हैं कि कांग्रेस जो चाहती है, कांग्रेस चाहती है कि बसपा के साथ हम चलें, लेकिन सपा का तो 36 का आंकड़ा है, वो नाराजगी सपा की रहती है कि जब वो गठबंधन में शामिल ही नहीं है तो आप क्यों चाहते हैं कि बसपा आपके साथ गठबंधन?
देखो, बसपा और सपा का जो गठबंधन इलेक्शन में भी हुआ था इनका लोकसभा के उस हाँ, तो बसपा ने बहुत चालाकी से अपनी सीट बढ़वा ली थी, दस, दस के आसपास बसपा के पास थी, और जबकि वो दो जीरो पे थे, जीरो से दस पे आ गए थे और उन्होंने गठबंधन तुरंत तोड़ दिया था।
2019 के।
उन्होंने कहा कि हमारे वोट की वजह से सपा को फ़ायदा हुआ है और हमें नुकसान हुआ है, तो उन्होंने ये बोल के वोट तोड़ दिया था। और कहीं ना कहीं सपा जो है, आपने पिछले चुनाव लोक आपने जो विधानसभा चुनाव में आपने देखा होगा, सपा ने बीजेपी को समर्थन दिया था। कई जगह ऐसा हुआ था जहां उन्होंने अपने कैंडिडेट को कहा था कि बीजेपी का समर्थन करें। तो
samajwadiparty, बसपा, हाँ वो तो हमेशा से ही कहा जाता रहा है बीजेपी की, हाँ।
नहीं नहीं नहीं, बसपा, बसपा ने, बसपा एक तरह से बी टीम, बी टीम बोली जाती है बीजेपी की आज की डेट में, आज की डेट में बी टीम का वो काम कर रही है, ऐसा लोग मानते हैं।
तो यानी अगर बसपा खेल बिगाड़ देगी लोकसभा चुनाव में तो 80 लोकसभा सीटें उत्तर प्रदेश की।
हाँ, बसपा खेल बिगाड़ सकती है और गठबंधन के पक्ष में इसीलिए नहीं है कि बसपा को इसीलिए I.N.D.I.A के लिए वो बोल रहे हैं कि वो वहाँ तो थी नहीं और अब कहाँ बसपा की रिक्वायरमेंट आ गई है ये सब, तो उनको कहीं ना कहीं बसपा मजबूत नज़र आ रही है कांग्रेस को, और सपा कमज़ोर नज़र आ रही है, तो इस, इसलिए तलखियाँ नज़र आ रही हैं। और इस तरह के बयानबाजी और आ, कई कई ऐसे चिरकुट नेता और ये इस तरह के शब्द जो हैं आपके अखिलेश यादव जी कह रहे हैं, और मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी बात नहीं होगी। अभी तो बहुत बहुत सभ्य शब्द आए हैं, चिरकुट तो बहुत सभ्य शब्द हैं, अभी शब्दों का खेल अभी बाकी है।
अच्छा, ये जो मध्य प्रदेश में दो सौ तिरालीस सीटें हैं विधानसभा की, samajwadiparty कह रही है कि हम 50 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। अगर 50 में से जहां जहां अगर मैं बात करूं तो बहुत सारी जगह ऐसी है जहां पर अ, सपा कहीं ना कहीं मजबूत नजर आ रही है, चाहे वो सीधी हो, चाहे वो सिरमौर हो, कटगी हो, नरेला हो, ये ऐसी जगह है जहां से अगर वोट samajwadiparty को पड़ता है तो samajwadiparty की जीत निश्चित है। तो अगर 50 में से 10 सीटें भी samajwadiparty ले आती है तो कांग्रेस तो कहीं ना कहीं अंतर कलाइन की खत्म नहीं हो रही है। कमलनाथ के साथ हम जाएं या दिग्विजय सिंह के साथ जाएं?
आप देखिए, आप देखिए ना, कमलनाथ ने कहा है कि हाथ के पंजे को लोग पहचानते हैं, साइकिल को कोई नहीं पहचानता, ठीक है। तो अगर साइकिल 10 सीटें, वेल तो बहुत मुश्किल है मध्य प्रदेश में 10 सीटें सपा की लाना। मैं बोलता हूँ कि
जनगणना की बात जिस तरह से हो रही है, अगर जाति आधारित वोट पड़ते हैं तो तो फिर
पर पब्लिक को भी समझ में सरकार तो नहीं बनती ना। पब्लिक को ये समझ में आता है कि सपा की सरकार नहीं बनती, सरकार जहाँ भी जाएगी सपोर्ट में जाएगी, मैं सपा जिसमें भी रहेगी सपोर्ट में रहेगी, सपोर्ट कांग्रेस को करने वाली। आज तुम लड़ाई कर रहे हो, कल तुम, तो उसमें एक्चुअली ना उन एमएलए का कोई फ़ायदा होता है ना उस उस क्षेत्र के, जिस क्षेत्र से वो आते हैं उस क्षेत्र का विकास होता है। ये बात बहुत क्लियर है। उस मतलब इवन ये आप ये मान के चलिए कि विधानसभा जो विधायक निधि होती है वो भी पूरी खर्च नहीं कर पाते वो, क्योंकि उनको सपोर्ट सिस्टम नहीं मिलता उतना अच्छा। तो उतना फ़ायदा लोगों को समझ में आता है कि जो जिसकी सरकार बन रही है वोट उसको दो ताकि अपने क्षेत्र का विकास हो, क्षेत्र का विकास नहीं तो उनको बोलते हैं ना कि दूसरे तरह से देखा जाता है कि अरे ये तो समाजवादी का एरिया है, तो उसके सरकार का दिमाग नहीं जाता, चाहे कांग्रेस हो या बीजेपी हो, एक तरह से उनके साथ दोहरा मानसिकता दिखाई जाती है, ऐसा दिखता है। बोलता तो कोई नहीं है, ऐसा तो बोलता कोई भी नहीं है कि सपा का विधायक है हम इसे विधायक निधि नहीं देंगे या इसको सपोर्ट नहीं करेंगे। बोले ठीक है, विधायक निधि के हिसाब से अपना काम करा लो, पर उससे काम नहीं चलता। क्षेत्र में बहुत तरह के विकास होने होते हैं, बहुत तरह की चीज़ें चाहिए होती हैं जिसमें सरकार का सपोर्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जनता जागरूक है और जनता ये समझती है कि जिसको वोट देना उसकी सरकार बने, तो सपा की सरकार नहीं बनेगी तो वोट काटने के लिए सपा का काम हो जाएगा, जिसको कांग्रेस के वोट कटेंगे और जिसका फ़ायदा बीजेपी को मिलेगा पूरा पूरा।
बयानबाजियां तो खूब हो रही हैं। आपने जो शब्द बताए हैं वो कह रहे हैं कि अभी तो ये थोड़े सभ्य शब्द हैं।
अभी तो सभ्य, अभी तो सभ्य रूप से है, अभी तो कोई बच्चों का खेल चल।
क्या कुछ ऐसा मैजिक हो जाएगा कि गठबंधन जो कह रहे हैं कि टूटने वाला है टूटने वाला है वो बच जाएगा लोग जाएगा लोग
मैं मैं ज्योतिष तो नहीं, पर मैं ये कह सकता हूँ कि गठबंधन चलेगा नहीं। और ये मैं बोल रहा हूँ कि दिसंबर शुरुआत हो चुकी है, अभी आप दो स्टेट और पकड़ लीजिएगा, इन दो स्टेटों में ये आग पहुँचने वाली है।
तो ये शुरुआत हो चुकी है। सवाल ये है कि मध्य प्रदेश में ही क्यों, मध्य प्रदेश को लेकर इतना ज़्यादा हम देख रहे हैं, राजस्थान में भी है लेकिन मध्य प्रदेश पे बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। किया जा रहा है।
मध्य प्रदेश में उनको थोड़ा मतलब मैं बोलूँ समाजवादी पार्टी को ये था कि यादवों का वहाँ पर है और यादव जातियाँ हैं वहाँ पर, इसलिए उनको दिख, दिख रहा था कि मैं किसी तरह से भी आप नेशनल अपना क्षेत्र बढ़ाऊँ, नेशनल पार्टी बनने की कोशिश उनकी थी।
हम्म। अपने अपना क्षेत्र बढ़ाने की कोशिश करूँ।
ऐसा नहीं कि नेशनल पार्टी वो भी बनना चाहते हैं, क्योंकि आ, कल की आई हुई पार्टी आम आदमी पार्टी और नेशनल पार्टी बन गई है और हम तो बहुत पुराने, हम नहीं बन पाए। तो उनका उनकी मंशा ऐसी थी कि हमारे को भी जगह जगह पे सीट्स मिले ताकि हम भी नेशनल पार्टी का टैग लेके घूमें। पर अभी फ़िलहाल उनको थमना होगा, रुकना होगा, उनको मेहनत पूरे, अगर उनको नेशनल पार्टी बनना है तो उनको सारी सीटों पे इलेक्शन लड़ना चाहिए।
और ये कहा कि अगर समाजवादी पार्टी गठबंधन से अलग होती है तो गठबंधन कहीं का नहीं रहा, क्योंकि उत्तर प्रदेश तो 80 लोकसभा सीटें, सबसे ज्यादा फोकस उत्तर प्रदेश पे।
हम्म। बिल्कुल कहीं नहीं।
अगर समाजवादी पार्टी गठबंधन से हटी तो बहुत मुश्किल है फिर।
समाजवादी पार्टी को देखिए, मैं निकाय चुनाव में इनको फ़ायदा हुआ और कांग्रेस ने ये आरोप लगाया इनके ऊपर कि उत्तराखंड में बीजेपी को जिताने के लिए सपा ने अपनी एक सीट पर इलेक्शन लड़वाया, जबकि ये कांग्रेस को सपोर्ट कर सकते थे। ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें से अब निकल के आ रही हैं कि तूने ऐसा कहा, तूने वैसा कहा, तूने ऐसा किया था, तूने वैसा किया था, तुम गठबंधन में थे, तुम उस मीटिंग में नहीं थे, अलाना फलाना ढमका, ये सब चलता रहेगा। वेट कीजिए अब दिसंबर तक, दिसंबर तक सर्दी भी आ जाएगी और इनको सबको कई मेंढ कई मेंढकियों को जुकाम भी होने वाला है।
लेकिन सियासी माहौल जो है उसका पारा हाई रहेगा।
ये ये भी आप नोट करके लीजिए।
तो ये है गठबंधन इंडिया अलायंस के हालात, जिसको लेकर हम पहले भी जिक्र करते आए हैं और आज भी हमने जिक्र किया है और तस्वीरें आपके सामने हैं और बातें भी आपके सामने हैं। किस तरीके से अखिलेश यादव जो है उनकी तल्ख टिप्पणी जो है वो नजर आ रही है। इसके अलावा कांग्रेस भी पूरी तरह से पलटवार कर रही है। ऐसा नहीं कि कांग्रेस चुप है, साफ कह दिया है कि भाई मध्य प्रदेश में हाथ को जानते हैं सब, साइकिल को कोई नहीं जानता है। तो इससे कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि गठबंधन में फूट पड़नी शुरू हो चुकी है। हमने पहले ही कहा था समझदार बनिए और वैसी सरकार चुनिए जो आपके हित में काम करे।
तो फाइनली मैं ये कहूँगा कि ये प्रोग्राम हम आपके लिए बनाया, नेताओं के लिए ये प्रोग्राम नहीं है, ये जनता के लिए ये प्रोग्राम हम बनाते हैं। यही हम शुरू से लेकर आखिरी तक कहते हुए आए हैं। समझदारी से रहिए, समझदारी से वोट कीजिएगा, इनकी बातों में ना आइएगा, चाहे कोई भी नेता हो किसी भी पार्टी का, सोच समझ के वोट दीजिएगा। आपके क्षेत्र की, आपके परिवार की, आपकी आपकी बात है, तो अपना वोट संभाल के रखिएगा और सही इस्तेमाल कीजिएगा।
और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि लोकसभा चुनाव में गठबंधन क्या भारी पड़ने वाला है एनडीए पे, या गठबंधन बच पाएगा लोकसभा चुनाव तक।
तो तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। सुरक्षित रहिए, खुश रहिए, अपना वोट सोच समझ के दीजिएगा।